इस क्वेश्चन में Chameli के पास जितने पैसे थे उसमें से 75% उसने खर्च कर दिए हैं और इनको खर्च करने के बाद उसके पास 600 रुपीस बचे हैं। तो हमको बताना है कि बिगनिंग में उसके पास टोटल मनी थी कितनी। तो यहाँ पर हम टोटल मनी को x मान लेते हैं। अब क्योंकि हमारे पास अमाउंट ऑफ मनी लेफ्ट है तो सबसे पहले हम परसेंटेज ऑफ मनी लेफ्ट निकाल लेते हैं। परसेंटेज ऑफ मनी स्पेंड हमको गिवन है 75%, तो मनी लेफ्ट निकालने के लिए हम स्पेंड वाले को 100 में से माइनस कर देंगे, यानी कि 100 माइनस 75 जो कि हमारे पास आ जाएगा 25%। अब यहाँ से परसेंटेज ऑफ मनी लेफ्ट हमारा हो जाएगा मनी लेफ्ट जितनी उसके पास बची है डिवाइडेड बाय टोटल मनी जो थी उसके पास और into 100। Percentage of money left हमने निकाला है 25%। मनी लेफ्ट जो उसके पास है वो 600 रुपीज है, टोटल मनी एक्स है और इंटू 100, यानी कि ये हमारा आ गया इसके इक्वल। अब यहाँ पर क्योंकि एक्स डिवाइड हो रहा है तो इसको न्यूमरेटर में लाने के लिए इधर लाके मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये हो जाएगा x into twenty five is equal to six hundred into hundred. Twenty five multiply हो रहा है, इधर आके हो जाएगा डिवाइड, यानी कि six hundred into hundred upon twenty five, यानी कि आ जाएगा इसके इक्वल। अब 25 और 100 कैंसिल हो रहे हैं तो ट्वेंटी फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव टू ज़ा टेन और फाइव ज़ीरो ज़ा ज़ीरो, अगेन फाइव वन ज़ा फाइव और फाइव फोर ज़ा हमारा होता है 20, यानी कि आ जाएगा सिक्स हंड्रेड इंटू फोर। अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करने के लिए हम सिक्स इंटू फोर कर देंगे जो कि 24 होगा, और इसमें पीछे जितने ज़ीरो हैं, दो ज़ीरो हैं तो दो ज़ीरो लगा देंगे, यानी कि उसके पास टोटल मनी थी रुपीज 2400।